धन्यवाद मैडम आपका समय देने के लिए। इस Constitution Schedule Tribe Order Amendment Bill के सपोर्ट में खड़ा हूं और मेरी कुछ बातें रह जाएंगी, आपकी अनुमति से मैं उसको रिकॉर्ड में देना चाहूंगा मैडम। मैडम मैं सीधे अपनी क्षेत्र की बात पे आता हूं कि जो हमारे गोरखा समुदाय हैं उनसे संबंधित जो मुद्दे हैं उसमें काफी समय लग रहा है और मैं आपके माध्यम से समस्त देश को ये बताना चाहता हूं कि गोरखा जिनको मूल रूप से जो है हिल ट्राइब के नाते जाना जाते थे और स्वतंत्रता के बाद उनको जो है इस अधिकार से वंचित कर दिया गया। साथ ही मैं ऑन रिकॉर्ड ये भी कहना चाहता हूं कि जो दार्जिलिंग का मूल जिला जिसमें दार्जिलिंग, तराई, डुअर शामिल है, उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये पार्शियली एक्सक्लूडेड एरिया के रूप में जाना जाता था और ये पार्शियली एक्सक्लूडेड एरिया सिर्फ जो है जहां पे जनजाति रहते थे उनको माना जाता था। और इतिहास के अंदर में हमें ये भी देखने को मिलता है कि दार्जिलिंग की अलग ही एडमिनिस्ट्रेटिव व्यवस्था रहती थी। अठारह सौ इकसठ से पहले नॉन रेगुलेटेड एरिया थी, फिर रेगुलेटेड एरिया बना, फिर नॉन रेगुलेटेड एरिया बना, फिर शेड्यूल्ड डिस्ट्रिक्ट बना, फिर उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर के उन्नीस सौ पैंतीस तक बैकवर्ड ट्रैक बना, फिर उन्नीस सौ पैंतीस से सैंतालीस तक पार्शियली एक्सक्लूडेड एरिया बना, फिर जो है उन्नीस सौ चौवन के अंदर में एब्जॉर्ब एरिया एक्ट के अंतर्गत ये बंगाल का हिस्सा बना। कुल मिला के मैडम मेरा ये कहना है कि बीच में सात अलग अलग समाज के लोगों को, जिसमें लेप्चा, धुपका, भूटिया, यलमो, शेरपा, लिम्बू, सुब्बा, तामांग, इन लोगों को एस टी में शामिल कर दिया गया। और दो हज़ार तीन और दो हज़ार दो और तीन अटल जी के समय में लिम्बू और तामांग को भी इस एस टी शेड्यूल में रख दिया गया। लेकिन अभी भी ग्यारह जनजातियां मगर, राई, सुनवार, याखा, गुरुंग, नेवार, खस, धीमाल, जोगी, धामी, भुजेल, ऐसे ग्यारह जनजातियां छूटी हुई है। और मेरा ये भी कहना है मैडम, हमको एक चीज ये भी समझना पड़ेगा, दार्जिलिंग कालिम्पोंग का एरिया है, ये बॉर्डर से लगता हुआ एरिया है। हिंदुस्तान में डेढ़ करोड़ गोरखा बोलने वाले, नेपाली बोलने वाले गोरखा समुदाय के लोग भी रहते हैं और नेपाल में तीन करोड़ लोग हैं। होता क्या है, ओपन बॉर्डर होने के कारण ये डेढ़ करोड़ गोरखाओं को बार बार नेपाली या विदेशी कहा जाता है। सो इससे जो है उनको, ये गोरखा समुदाय को बहुत आहत होती है। देश के प्रति हमारी वफादारी और हमारी ईमानदारी पे इस पे क्वेश्चन मार्क लगता है।
हो गया, कंक्लूड कर लीजिए।
इसलिए भी मैं ये मांग इसलिए नहीं कर रहा हूं कि सिर्फ हमारे बच्चों को स्कूल में एडमिशन मिले या नौकरी मिले, हमको ये भी देखना चाहिए ये जनजाति थे, छीन लिया गया, वापस इनको डालना है। इससे एक काम से कई सारे सम, समाधान होते हैं।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
मैं आपसे ये मांग करता हूं कि इस प्रक्रिया को जल्द से जल्द किया जाए।
श्री गिरीश चंद्र जी।
अंत में नेपाली में एक ही लाइन कहूंगा, हामीहरूको जुन गोर्खा समाज जाति छ त्यसको योगदानलाई हेरेर हजुरको माध्यमबाट म यही निवेदन गर्न चाहन्छु मन्त्रीजीसँग, चाँडोभन्दा चाँडो एसटी स्टेटस रहेका एघार जनजातिलाई दिनुहोस्। यति भन्दै मेरो वक्तव्य समाप्त गर्न चाहन्छु। जय हिन्द, जय गोर्खा।